हेलो ट्रेडर्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Intraday Idea में। आज के इस वीडियो में मार्केट और इंट्राडे स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ में साइड में बने बेल आइकॉन को भी प्रेस कर ले, जिससे तुरंत आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और डेली इन वीडियो से कुछ सीख रहे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दे और वीडियो को पूरा देखें। एक बार डिस्क्लेमर जरूर रीड करें। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आने वाले ट्रेडिंग सेशन 14 फरवरी Tuesday के लिए best intraday stocks and Nifty bank Nifty के सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल्स के बारे में। पहले एक नजर आज के मार्केट पर। आज मार्केट फ्लैट ओपन हुआ और पिछले डे के हाई का रेजिस्टेंस लेके ओपनिंग के बाद यही से मार्केट बेरिश हो गया और बताए गए लेवल 17,800 तक की गिरावट दिखाया। इस लेवल पे मार्केट थोड़ी देर रुका लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया और यह से अगेन 100 पॉइंट्स फॉल हुआ। 17,700 के लेवल पे मार्केट सपोर्ट लेके थोड़ी रिकवरी दिखाया और नेगेटिव क्लोज हुआ। बैंक निफ्टी भी फ्लैट ओपन हुआ और निफ्टी की तरह सेम पैटर्न फॉलो किया। लास्ट फाइनेंस निफ्टी भी आजकल के बाते गए लेवल के हिसाब से ट्रेड किया। जिन्होंने बाते गए लेवल के हिसाब से ट्रेड प्लान किया होगा अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा। आज के ट्रेडिंग सेशन के बाद आइए देख लेते हैं आने वाले ट्रेडिंग सेशन 14 फरवरी Tuesday लिए मार्केट का सपोर्ट रेजिस्टेंस ऑप्शन चैन के डेटाबेस से क्या निकल के आ रहा। आने वाले ट्रेडिंग सेशन 14 फरवरी Tuesday को निफ्टी में ऊपर के तरफ 17,830 का लेवल ब्रेक करके सस्टेन करता है तो हम कॉल्स बाय कर सकते हैं। और अगर निफ्टी 17,720 के डाउन साइड ब्रेक करके सस्टेन करता है तो हम पुट बाय कर सकते हैं। इसी तरह बैंक निफ्टी में ऊपर के तरफ 41,400 का लेवल ब्रेक करके सस्टेन करता है तो हम कॉल्स बाय कर सकते हैं। और अगर बैंक निफ्टी 4150 के डाउन साइड ब्रेक करके सस्टेन करता है तो हम पुट बाय कर सकते हैं। Last Nifty finance, Nifty finance में ऊपर के तरफ 18,570 का लेवल ब्रेक करके सस्टेन करता है तो हम कॉल्स बाय कर सकते हैं। और अगर निफ्टी फाइनेंस 18,350 के डाउन साइड ब्रेक करके सस्टेन करता है तो हम पुट बाय कर सकते हैं। Nifty, bank Nifty and Nifty finance का सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल आगे वीडियो में दिया है, आप नोट कर ले या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Nifty support and resistance, bank Nifty support and resistance, Nifty finance service support and resistance. आज के स्टडी के लिए हमने प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन को चार स्टॉक दिए थे, जिसमें पहला गोदरेज प्रॉपर्टी, दूसरा भारत फोर्ज, तीसरा ऑरो फार्मा और लास्ट रैमको सीमेंट था। आज मार्केट फ्लैट ओपन हुआ। आज के लिए हमारे सभी कॉल्स बाय साइड थे।
बाई साइड के कॉल्स में से पहला गोदरेज प्रॉपर्टी ने बाइंग लेवल को ट्रिगर कर पांच पॉइंट्स की मूव देकर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट किया। दूसरा भारत फोर्ज ने बाइंग लेवल को ट्रिगर 25 पॉइंट्स की शानदार मूव देकर ऑल टारगेट हिट किया। तीसरा ऑरो फार्मा ने बाइंग लेवल को ट्रिगर कर चार पॉइंट्स की मूव देकर पहले टारगेट को हिट किया। लास्ट रैमको सीमेंट ने बाइंग लेवल को ट्रिगर कर चार पॉइंट्स की मूव दिया और ये भी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट किया। आज के स्टॉक्स की परफॉर्मेंस एवरेज रही। अगर आप लाइव कॉल्स चाहते हैं तो आज ही प्ले स्टोर से intraday idea mobile app download करें और सीखें। मैंने आने वाले ट्रेडिंग सेशन 14 फरवरी Tuesday के लिए बेस्ट चार स्टॉक सेलेक्ट किया है, जिसमें पहला टाइटन, दूसरा यूपीएल, तीसरा ए एस ट्रेल और last State Bank of India है, जिसके लेवल्स आगे दिए हैं, देख सकते हैं और चार्ट पे समझने की कोशिश करेंगे। तब तक आप वीडियो में बने रहे। मेरा पहला स्टॉक है टाइटन। टाइटन को मैं 2524 के ऊपर बाई करूंगा और स्टॉप लॉस 2500 का रखूंगा, जिसके टारगेट नीचे दिए गए हैं, आप नोट कर सकते हैं। आइए लेवल को चार्ट पे देखते हैं। मेरा दूसरा स्टॉक है यूपीएल। यूपीएल को मैं 736 के ऊपर बाई करूंगा और स्टॉप लॉस 729 का रखूंगा, जिसके टारगेट नीचे दिए गए हैं, आप नोट कर सकते हैं। आइए लेवल को चार्ट पे देखते हैं। मेरा तीसरा स्टॉक है A S trail. A S trail को मैं एक हज़ार आठ सौ चौरानवे के नीचे सेल करूंगा और स्टॉप लॉस 1915 का रखूंगा, जिसके टारगेट नीचे दिए गए हैं, आप नोट कर सकते हैं। आइए लेवल को चार्ट पे देखते हैं। मेरा लास्ट स्टॉक है State Bank of India. State Bank of India को मैं 533 के नीचे सेल करूंगा और स्टॉप लॉस पाँच सौ उनतालीस का रखूंगा, जिसके टारगेट नीचे दिए गए हैं, आप नोट कर सकते हैं। आइए लेवल को चार्ट पे देखते हैं। इसी तरह अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को हिट करें, जिससे तुरंत आपको अपडेट मिल सके। और हाँ, वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। थैंक्स।